हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है श्रीराम defence एकेडमी के लर्निंग ऐप पर। तो जैसे कि मैंने आपके लिए जीएस और gk की स्पेशल सीरीज स्टार्ट करी थी, जिसमें हमने इंपॉर्टेंट कुछ टॉपिक जैसे कि भारत के प्रमुख बंदरगाह, भारत की कौन सी सबसे बड़ी नदी है, चौड़ी नदी है, उसी से रिलेटेड मैं आपको पूरे के पूरे टॉपिक करवा रहा था। उसमें से आपका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक करवा रहा हूँ जो कि है आपका भारत के प्रमुख राष्ट्रीय पार्क और पक्षी अभ्यारण्य के बारे में। और पूरे की पूरी थ्योरेटिकल पोर्शन कराने के बाद वीडियो के एंड में कुछ क्वेश्चंस भी दे रखे हैं मैंने, उन क्वेश्चंस को जरूर लगाकर देखने की कोशिश कीजिएगा कि अब तक आपको पूरे के पूरे लेक्चर में कितना कुछ समझ में आया है या नहीं आया है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, आज जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आपको बिल्कुल बेसिक तरीके से पढ़ा रहा हूँ। इसकी आपकी एक शानदार ट्रिक भी होती है। अगर आपको ये बेसिक पढ़ने के बाद आपको ट्रिक्स भी पढ़नी है तो ट्रिक की वीडियो बनाने के लिए आप मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको नेक्स्ट क्लास में ट्रिक्स के साथ भी पढ़ा दूंगा। ओके, तो ये थी दोस्तों आज का हमारा पूरा का पूरा क्या है थ्योरेटिकल पोर्शन। उसके बाद में आपको मैं क्वेश्चंस के बारे में बात करूंगा, तो एक बार थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ लेते हैं। ओके, तो नोटबुक निकालिए और आज की डेट डालिए, लिख लीजिए आज का अपना नेक्स्ट टॉपिक, भारत के प्रमुख राष्ट्रीय पार्क और पक्षी अभ्यारण्य।
National parks and bird sanctuary, यानी कि राष्ट्रीय पार्क और पक्षी अभयारण्य कौन कौन से हमारे भारत राज्य में, भारत देश में, उसके बारे में हम बात करेंगे। ओके, पहला है नेशनल पार्क, वो है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। तो जिम कॉर्बेट एक ऐसा पार्क है जो कि भारत का पहला और सबसे पुराना राष्ट्रीय पार्क है, जहां से रामगंगा निकलती है, वो आप सभी को पता ही होगा। इसका न्यू नेम क्या है, जिम कॉर्बेट ही है। ओल्ड नेम जो था वो हेली कैरियर नेशनल पार्क था, लेकिन वो नाम चेंज करके अब जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कर दिया है। तो आप इस नाम को ध्यान रखिएगा। दूसरा क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहां पर है, तो ध्यान रखिएगा कहां पर स्थित है, ये उत्तराखंड में स्थित है। Jim Corbett national park is in Uttarakhand. Okay, तो इस नाम को ध्यान रखिएगा कहां पर है, उत्तराखंड में। साथ ही साथ में अगर आपसे पूछा जाए कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है वो किस चीज के लिए मशहूर है, तो ध्यान रखिएगा हाथी के लिए और बंगाल टाइगर के लिए, यानी कि बाघों के लिए ये बहुत मशहूर है। एलिफेंट एंड बंगाल टाइगर्स, यानी कि आपके जो बाघ होते हैं वो, जैसे कि आप नीचे इमेज में देख रहे हो, बाघों को जब बाघ काफी खतरे में हो गए थे तो बाघों को बचाने के लिए जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क को चुना गया था, बंगाल टाइगर्स को सेव करने के लिए, बचाने के लिए। ओके, और साथ ही साथ में यहाँ पर एलिफेंट को भी रखा जाता है, एलिफेंट का संरक्षण भी किया जाता है। तो दो क्वेश्चन बने आपके यहाँ से, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है और किस चीज के लिए मशहूर है, क्वेश्चन पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा इन पॉइंटों को। ओके, नेक्स्ट आ जाता है घाना। घाना, अब ये कि हल्का सा मैंने यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म कर दिया है घाना। अब इसका पुराना नाम क्या है और नया नाम क्या है, तो ध्यान रखिएगा ये जो घाना आपकी बर्ड सेंचुरी है, ये आपके कहाँ पर पड़ता है? तो राजस्थान के भरतपुर में पड़ता है। नाम को ध्यान रखिएगा, राजस्थान के भरतपुर में पड़ता है, जो कि क्या है, एक पक्षी विहार है, जिसका पुराना नाम था भरतपुर पक्षी विहार, जिसको चेंज करके फिर घाना पक्षी विहार कर दिया था और अब इसका नया नाम कर दिया है केवला देव घाना पक्षी अभयारण्य। ओके, तो तीनों नाम ध्यान रख सकते हो। पहले नाम था इसका भरतपुर पक्षी विहार, फिर इसका नाम कर दिया घाना पक्षी विहार, और अब कर नाम इसका जो है करंट में वो केवला देव घाना पक्षी अभयारण्य है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। क्यों? क्योंकि सर्दियों के दिनों में जो कई लुप्त हो चुके पक्षी हैं जो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल सर्दियों के दिनों में जो साइबेरियन जो हंस होता है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, या जो ये जो इमेज देख रहे हो फ्लेमिंगो, या फिर इससे आपके अनेक अनेक प्रकार की बर्ड्स देखने को यहाँ पर मिल जाती हैं। ओके, तो अगर आपसे पूछा जाए कि घाना कहाँ पर है तो ध्यान रखिए Ghana is a bird sanctuary in Rajasthan, जो कि राजस्थान में कहाँ पर है, भरतपुर जिले में है, जिसका नया नाम है Keoladeo Ghana bird sanctuary. Okay, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर विलुप्त होने की कगार पर जो पक्षी हैं वो बड़ी मात्रा में यहाँ पर देखने को मिलते हैं, उनको यहाँ पर संरक्षण दिया गया है। ओके, नेक्स्ट आ जाता है थर्ड, जो कि है काजीरंगा। अब आपसे पूछा जाए कि काजीरंगा नेशनल पार्क यानी कि काजीरंगा नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पर है, तो ध्यान रखिएगा is in Assam, यानी कि कहाँ पर है आपका, आसाम में स्थित है। और वो किस लिए मशहूर है, तो ध्यान रखिएगा एक सींग वाला गैंडा यानी कि वन हॉर्न राइनो जो होता है उसके लिए बहुत मशहूर है। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो ये वन एक सींग वाला गैंडा है और उसी के लिए बहुत मशहूर है। अगर आपसे पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा भारत का एक ऐसा नेशनल पार्क है जहां पर एक सींग वाला गैंडा मिलता है और एक सींग वाले गैंडे के लिए मशहूर, बहुत मशहूर भी है। ओके, काफी बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है ये वाला आपका कहां पर है, तो ध्यान रखिएगा काजीरंगा नेशनल पार्क आसाम में है और किस लिए मशहूर है, तो ध्यान रखिएगा एक सींग वाले गैंडे के लिए, और साथ ही साथ में एलिफेंट्स के लिए, हाथी के लिए भी मशहूर है। ओके, और साथ में चीता यानी कि लेपर्ड्स के लिए भी मशहूर है। लेकिन आपको बस ध्यान यहाँ पर ये रखना है कि ये किस लिए मशहूर है, एक सींग वाले गैंडों के लिए, वन हॉर्न राइनो के लिए। अगर आपको ऑप्शन में तीनों ऑप्शन देखने को मिल जाए, वन हॉर्न राइनो या फिर एक सींग वाला गैंडा, हाथी यानी कि एलिफेंट, चीता यानी कि लेपर्ड, ये तीनों के तीनों ऑप्शन देखने को मिल जाए तो आप किस पर टिक करोगे, तो एक सींग वाले गैंडे के ऊपर टिक करोगे। ओके, क्योंकि इसको एक सींग वाले गैंडे के संरक्षण के लिए ही बनाया गया था, फिर धीरे धीरे और भी इसमें एनिमल ऐड होते रहे। ओके, तो ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। नेक्स्ट आ जाता है फोर्थ, जो कि है आपका गिर नेशनल पार्क या गिर राष्ट्रीय पार्क। बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन कहां पर है, तो ध्यान रखिएगा गिर राष्ट्रीय पार्क जो है वो गुजरात के जूनागढ़ में है। कहां पर है, तो ध्यान रखिएगा जूनागढ़ जो है उसमें है गुजरात के। ओके, तो अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पूछा जाए कि Gir national park is in Junagadh, जो कि कहां है, गुजरात राज्य में है। ओके, दूसरा क्वेश्चन, किस लिए मशहूर है और किस लिए यहाँ पर ज्यादा नाम है और किस एनिमल को यहाँ पर ज्यादा देखने को मिलता है, तो ध्यान रखिएगा बब्बर शेर। बब्बर शेर जो होते हैं यानी कि जो लॉयंस होते हैं उनके लिए बहुत मशहूर है, जो कि आप अगर लॉयंस को देखना चाहते हो वो भी उनके प्राकृतिक आवास में, तो यहाँ पर आप जाकर देख सकते हो। ओके, तो अगर आपसे पूछा जाए कि बब्बर शेर यानी कि लॉयंस को प्राकृतिक आवास में देखने के लिए कौन सा नेशनल पार्क सबसे ज्यादा मशहूर है, तो वो गिर नेशनल पार्क है। ओके, तो यहाँ पर जो लॉयंस होते हैं, बब्बर शेर जो होते हैं, उनको आप उनके प्राकृतिक आवास में देख सकते हो। और साथ ही साथ में यहाँ पर चीता और आपके शेर जो कि बाघ होते हैं उसके लिए भी बहुत मशहूर है ये। ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ध्यान रखिएगा इस बात को। ज्यादातर आपसे यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि बब्बर शेर यानी कि लायन को अपने प्राकृतिक आवास में कहां पर देखा जा सकता है, तो वो गुजरात के जूनागढ़ में जो स्थित है गिर नेशनल पार्क, गिर राष्ट्रीय पार्क, उसमें देखा जा सकता है। ओके, नेक्स्ट आ जाता है फिफ्थ जो कि है सुंदरवन। बहुत बार आपने सुना होगा, जो कि वेस्ट बंगाल और वहां पर देखने को मिलता है आपका बांग्लादेश के बॉर्डर पर सुंदरवन। बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट कहां पर स्थित है, तो ध्यान रखिएगा एक 24 परागन नाम का एक वहां पर जगह है, ध्यान रखिएगा ये वहां की जगह का नाम है 24 परागन। ओके, सुंदरवन वहां पर स्थित है, जो कि कहां पर है आपका वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में स्थित है। किस लिए मशहूर है, तो ध्यान रखिएगा बंगाल जो सुंदरवन है वो बंगाल टाइगर के लिए तो मशहूर ही है, उसके साथ साथ में यहाँ पर चीता यानी कि लेपर्ड्स भी देखने को मिलते हैं। ओके, अधिकतर आपका यहाँ से पूछा जाता है कि ये सुंदरवन जो है वो कहाँ पर स्थित है, तो 24 24 परागन जो है वहां पर स्थित है पश्चिम बंगाल में। ओके, बाकी आपको ध्यान रखिएगा बंगाल है तो बंगाल टाइगर के लिए तो ये मशहूर ही होगा, साथ ही साथ में लेपर्ड्स के यानी कि तेंदुए के लिए भी मशहूर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स, बंदीपुर। अब ये बंदीपुर नेशनल पार्क यानी कि राष्ट्रीय पार्क जो है वो कहां पर स्थित है, तो ध्यान रखिएगा अगर आपसे पूछा जाए कि बंदीपुर राष्ट्रीय पार्क, यहाँ पर हल्का सा मिसप्रिंट हो गया, कोई बात नहीं, इसको ध्यान रखिएगा। क्या लिख रखा है, बंदीपुर नेशनल पार्क जो है वो कहाँ स्थित है, तो आपको ऑप्शन में कर्नाटक देखने को मिल जाए या मैसूर देखने को मिल जाए, तो दोनों में से आप किसी पर भी टिक कर सकते हो, क्योंकि मैसूर जो है वो कहाँ पर स्थित है, कर्नाटक में ही है, और वहीं पर आपका ये बंदीपुर नेशनल पार्क स्थित है, जो कि किस लिए मशहूर है, हाथी और चीते यानी कि एलिफेंट और लेपर्ड्स के लिए बहुत ज्यादा मशहूर है। ओके, ध्यान रखिएगा इन पॉइंटों को। ये वाला क्वेश्चन काफी बार पूछा जा चुका है कि बंदीपुर नेशनल पार्क राष्ट्रीय पार्क जो है वो कहाँ स्थित है, तो वो कर्नाटक में स्थित है, मैसूर में। ओके, नेक्स्ट है सेवंथ जो कि है हजीराबाद। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा मैंने हजीराबाद बोला है, हजीराबाग नहीं बोला। हजीराबाग जो है वो झारखंड में है। ओके, हजीराबाद राष्ट्रीय पार्क जो है वो कहाँ पर स्थित है, तो बिहार में स्थित है। ओके, इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, Hazaribagh national park in Bihar. अब ये किस चीज के लिए मशहूर है, तो ध्यान रखिएगा चीता यानी कि लेपर्ड्स के लिए बहुत ज्यादा मशहूर है ये। ओके, अब ये ध्यान रखिएगा हजीराबाद जो है वो झारखंड और बिहार के आसपास देखने को मिलता है, तो कई बार आपको ऑप्शन में बिहार ना देखकर झारखंड भी देखने को मिल जाएगा, तो ध्यान रखिएगा झारखंड भी लगा सकते हो इसका, लेकिन वहां पर हजीराबाद एक और नेशनल पार्क है। ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। तो ये सात नेशनल पार्क थे, ये सात राष्ट्रीय पार्क थे जो कि आपके ईवीएस के बुक में कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी की तरह थर्ड फोर्थ फिफ्थ में हिंट देकर पूछ रखा था। ओके, अब ये सात नेशनल पार्क तो बता दिए, अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी सुन लीजिए यहाँ से कैसे आपके क्वेश्चंस देखने को आपको मिल सकते हैं। तो लिख लीजिए पॉइंट, महत्वपूर्ण बिंदु, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। क्या क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स? तो पहला पॉइंट निकल के आता है, अगर आपसे पूछा जाए कि देश में सबसे अधिक राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है, तो ध्यान रखिएगा अभी का जो, अभी ये ध्यान रखिएगा, इसको है ना आप अपडेट कर लीजिएगा। देश में सबसे अधिक राष्ट्रीय पार्क जो है वो मध्य प्रदेश में है। अगर पूछे जाए कितनी संख्या है तो कुल उनकी नौ संख्या है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। Maximum number of national park is in Madhya Pradesh, यानी कि एमपी इन आवर कंट्री, जो कि टोटल संख्या पूछी जाए तो वो कितनी संख्या है, नौ संख्या है। तो सबसे ज्यादा राष्ट्रीय पार्क जो है वो मध्य प्रदेश में ही स्थित है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट निकल के आता है कि देश का सबसे छोटा, ध्यान रखिएगा, देश का सबसे छोटा राष्ट्रीय park, smallest national park in our country, वो कौन सा है? तो उसका नाम है साउथ बेटन नेशनल पार्क। क्या है? साउथ बेटन नेशनल पार्क है। कहाँ पर स्थित है? तो वो है हमारा जो कि सुदूर इलाका है हमारा एक कोने वाला भारत का, अंडमान निकोबार, वहां पर स्थित है। एक आइलैंड है अंडमान एंड निकोबार, बिल्कुल इस तरफ को, श्रीलंका की साइड की तरफ को, वो हमारे भारत का ही एरिया पड़ता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा, smallest national park is in South Button in Andaman and Nicobar is our country. Okay, important point है, ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ में एक नेक्स्ट पॉइंट है कि देश में सबसे बड़ा राष्ट्रीय पार्क, सबसे छोटा पता है, सबसे ज्यादा कहां पर है, और सबसे बड़ा भी आपको पता होना चाहिए, तो वो है हमारा Hemis national park. Hemis national park जो है वो कहाँ स्थित है? तो वो लेह और जम्मू कश्मीर में। अब ध्यान रखिएगा ये कहाँ पर पड़ेगा, तो लेह में, लद्दाख में पड़ेगा अब ये वाला। ओके, क्योंकि जम्मू कश्मीर और लेह जो है वो पहले एक थे लेकिन अब अलग हो गए हैं, तो अब लद्दाख में पड़ेगा ये। ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा कि देश में सबसे बड़ा राष्ट्रीय पार्क जो हेमिस नेशनल पार्क है वो लेह यानी कि जम्मू एंड कश्मीर जो कि लद्दाख का पार्ट है अब उसमें है, और साथ ही साथ में सबसे छोटा अंडमान एंड निकोबार में है। ओके, और वहीं पर ही अगर आपसे पूछा जाए कि भारत देश में एकमात्र पानी पर तैरता हुआ नेशनल पार्क कहां पर है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। पानी पर तैरता हुआ, तो पानी पर तैरता हुआ वो है हमारा मणिपुर में। ओके, अब मणिपुर में बस आपको इतना ध्यान रखिएगा, वो केबुल लाम जाओ उसका नाम है। ओके, तो वो मणिपुर में पड़ता है, पानी पर तैरता हुआ हमारा वो राष्ट्रीय पार्क है। ओके, अब पानी पर जैसे नाव तैरती है ना वैसा, टेंशन मत लीजिएगा, वो मैं आपको एक ट्रिक वाली वीडियोस दूंगा, वो आपको उसमें पता चल जाएगा, अभी आप उसको इतना ध्यान रख सकते हो। ओके, तो ये थी आपकी कुल मिलाकर आपकी पूरी की पूरी आज की क्लास, जिसमें हम इंपॉर्टेंट क्या पढ़ने वाले थे, नेशनल पार्क, राष्ट्रीय पार्क थे। अब जैसे कि मैंने आपको बोला था वीडियो के एंड में कुछ क्वेश्चंस भी दे रखे हैं, वो भी लगाएंगे। उससे पहले मैं आपको एक और दोबारा अपडेट कर देता हूँ। इसी से रिलेटेड मैंने आपकी एक ट्रिक वाली वीडियोस भी है, वो भी मैं आपका काम चल रहा है, वो भी मैं आपको जल्दी अपलोड कर दूंगा, उसमें भी आपको अच्छी अच्छी सारी देखने को मिलेंगी और वो भी ट्रिक के माध्यम से। ओके, अब बाकी आपको चाहिए कि नहीं चाहिए वो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बता दीजिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट अपने क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं कि यहाँ से किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं आपसे। तो आज का पहला क्वेश्चन देखो क्या बोल रखा है कि किस राज्य में काजीरंगा वन्य जीव विहार स्थित है, यानी कि in which state Kaziranga wild life Vihar is located. तो जल्दी से बताइए कि काजीरंगा नेशनल पार्क कहां पर स्थित है। मैंने आपको बताया था काजीरंगा किस एनिमल के लिए इंपॉर्टेंट है, किस एनिमल के लिए वो फेमस है, और साथ ही साथ में किस राज्य में स्थित है, जल्दी बताइए। बिहार में, तमिलनाडु में, असम में या केरल में। ओके, तो ध्यान रखिएगा जिस जिस बच्चे ने इसका ऑप्शन नंबर थर्ड यानी कि सी लगाया है असम, वो बिल्कुल सही है। मैंने आपको बताया था एक सींग वाले गैंडे के लिए मशहूर है, जो कि कहां पर लोकेटेड है, तो वो आपका असम में लोकेटेड है। ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ध्यान रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या बोल रखा है कि बंदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है। In which state is the Bandipur project tiger reserve is located. तो जल्दी से बताइए बंदीपुर जो नेशनल पार्क था, जो कि टाइगर के रिजर्व के लिए रखा गया था, बनाया गया था, वो कहां पर स्थित है? असम में, मध्य प्रदेश में, कर्नाटक में या राजस्थान में। तो जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर कि Bandipur project tiger reserve is located. तो मैंने आपको ये भी बताया था किस एनिमल के लिए इंपॉर्टेंट है, और साथ ही साथ मैंने आपको ये भी बताया था ये कहाँ स्थित है। ओके, तो मैंने आपको बोला था या तो आपको ऑप्शन में कर्नाटक देखने को मिल जाएगा या फिर आपको मैसूर देखने को मिल जाएगा, कोई भी ऑप्शन में देखने को मिले उसको आप टिक कर सकते हो। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी जिस जिस बच्चों ने इसका लगाया होगा वो बिल्कुल सही आंसर था आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रश्न नंबर तीन क्या बोल रखा है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? In which state is the Kanha national park located. तो कहां स्थित है ये ध्यान रखिएगा, तो ये छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, आसाम में या राजस्थान में। तो जल्दी से बताइए कान्हा नेशनल पार्क जो लोकेटेड है वो कहां लोकेटेड है। तो जिस जिस बच्चे ने इसका ऑप्शन नंबर बी यानी कि सेकंड लगाया होगा मध्य प्रदेश, वो बिल्कुल सही आंसर होगा। तो यहाँ से तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन कि कान्हा कहाँ पर स्थित है, तो मध्य प्रदेश में स्थित है। सबसे ज्यादा जो आपके नेशनल पार्क है वो कहाँ पर है, तो वो मध्य प्रदेश में ही है। और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है, तो कान्हा नेशनल पार्क ही है। ओके, तीनों पॉइंट्स को ध्यान रख सकते हो, कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो यहाँ से आप उस चीज को टिक कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य रिजर्व, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुझे लगा इसलिए मैंने आपको डाल दिया क्वेश्चन यहाँ पर कि which is the largest tiger reserve वो इन इंडिया। वो आपके टाइगर को बचाने के लिए सबसे बड़ा जो रिजर्व बनाया गया था, बाघ अभ्यारण्य बनाया गया था, वो कौन सा है वो बताना है आपको। तो नागार्जुन, मानस या पेंच या आपका जिम कॉर्बेट यानी कि कॉर्बेट। तो जल्दी से बताइए option number A, B, C या डी, कौन सा इसका आंसर आपका सही है। तो ध्यान रखिएगा जिस जिस बच्चे ने इसका नागा अर्जुन राष्ट्रीय पार्क लगाया, आपका टाइगर रिजर्व लगाया, वो बिल्कुल सही आंसर होगा आपका। ओके, तो नागा अर्जुन टाइगर रिजर्व जो था वो सबसे बड़ा, ध्यान रखिएगा क्या था, सबसे बड़ा बाघ के बचाने के लिए एक प्रोजेक्ट तैयार किया गया था नागा अर्जुन बाघ अभ्यारण्य के नाम से। ओके, तो ऑप्शन नंबर ए जिस जिस बच्चे ने लगाया है वो बिल्कुल सही आंसर है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ क्या बोल रखा है देखिए, गिर के शेरों को रखने, रखे जाने हेतु किस राष्ट्रीय पार्क या अभ्यारण्य का चयन किया गया। Which national park sanctuary has been selected for keeping Gir lions, यानी कि जो आपकी गिर राष्ट्रीय पार्क के जो बब्बर शेर थे, लॉयंस थे, उनको रखने के लिए कौन से अभ्यारण्य को चुना गया था। Option A Pench, option B Kanha, option C Bandhavgarh या ऑप्शन डी पालपुर। तो जल्दी से बताइए कौन सा इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। वैसे तो ये किसी चीज से रिलेट नहीं करता, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी, शेर धीरे-धीरे जो हो रहे थे वो बीमार होकर मर रहे थे गिर में। ओके, तो इसलिए आपका कान्हा जो नेशनल पार्क है उसको चुना गया था गिर के लॉयंस को रखने के लिए। ओके, तो इस क्वेश्चन को भी ध्यान रख सकते हो, थोड़ा सा रिलेटेड क्वेश्चन है इसलिए मैंने आपका क्वेश्चन यहाँ पर ये डाल दिया। तो ऑप्शन नंबर बी जिस जिस बच्चे ने लगाया था वो बिल्कुल सही आंसर था आपका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स क्या बोल रखा है, केवलादेव घाना पक्षी विहार कहाँ स्थित है। Where is Keoladeo Ghana bird sanctuary located. तो केवलादेव को मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन करा था कि सबसे पहले किस नाम से जाना जाता था, फिर किस नाम से जाना गया, और आजकल जो नया नाम है इसका वो केवलादेव घाना पक्षी विहार है। तो कहां पर यह स्थित है? ऑप्शन ए अलवर राजस्थान में, ऑप्शन बी भरतपुर राजस्थान में। तो आपको अगर ऑप्शन दिख गया होगा तो यहां से आपको आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बोला था इसका पुराना नाम था भरतपुर पक्षी विहार, फिर इसका नाम चेंज करके कर दिया घाना पक्षी विहार, और अब इसका नाम कर दिया है केवलादेव घाना पक्षी विहार। ओके, तो इसलिए आप यहां पर देखकर रुक सकते थे। Option number B Bharatpur Rajasthan जो लगाया होगा आपने वो बिल्कुल सही आंसर लगाया जिस जिस बच्चे ने बी लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवंथ क्या बोल रखा है देखिए, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? Where is Jim Corbett national park located. तो कहां पर स्थित है आपका? उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में, मध्य प्रदेश में या फिर हिमाचल प्रदेश में। तो मैंने आपको बताया था जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहां पर स्थित है और किस चीज के लिए मशहूर था। तो पहला बात आपको ध्यान रखना होगा कहां पर स्थित है, उत्तराखंड में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी जिस जिस बच्चों ने लगाया था वो बिल्कुल सही आंसर लगाया था। ओके, ज्यादातर आपसे यही पूछा जाता है कि कहां पर स्थित है, और ज्यादा क्वेश्चन यहाँ से इतने नहीं पूछे जाते, जो पूछा जाता मैंने आपके पुटअप कर रखे हैं यहाँ पर। ओके, तो जिस जिस बच्चे ने ऑप्शन बी लगाया था वो बिल्कुल सही आंसर लगाया था आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? Where is Dudhwa national park located? तो इसकी एक बहुत मजेदार ट्रिक है, ट्रिक में जब आप पढ़ाने के लिए बोलोगे तब मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, बस अभी आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, तमिलनाडु में या उड़ीसा में? तो जिस जिस बच्चों को जल्दी से इसका आंसर पता हो जल्दी से बताइए कहाँ स्थित है, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, तमिलनाडु में या उड़ीसा में। ओके, तो ध्यान रखिएगा जिस जिस बच्चे ने इसका option number B Uttar Pradesh लगाया वो बिल्कुल सही आंसर होगा, क्योंकि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है। ओके, ध्यान रखिएगा, इसका ट्रिक से पढ़ाऊंगा तो वहां पर इसकी एक बहुत मजेदार ट्रिक है, आपको पता चल जाएगा वहां से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ क्या बोल रखा है, काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क किस पशु हेतु जाना जाता है? Kaziranga national park is known from for which animal? तो किस जानवर के नाम, किस जानवर के लिए मशहूर है काजीरंगा? तो मैंने आपको बोला था कहाँ स्थित है, असम में स्थित है, और वो किस लिए मशहूर था? तो एक सींग वाले वन हॉर्न राइनोस के लिए बहुत मशहूर था। तो ऑप्शन नंबर डी जिस जिस बच्चों ने लगाया होगा देखते ही लगा लेना चाहिए था, और बहुत फेवरेट क्वेश्चन है ये आपका टेट का। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। तो ऑप्शन नंबर डी जिस जिस बच्चों ने इसका लगाया था वो सही आंसर लगाया था आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ क्या बोल रखा है, भारत देश का एकमात्र पानी में तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क स्थित है। तो India is the only floating national park is in the country. तो कहां पर है? इन द कंट्री. कहां पर है आपका हमारा जो नेशनल पार्क है जो पानी पर तैरता हुआ है? तो मैंने आपको लास्ट में एक हल्का सा हिंट दिया था, तो कहां पर स्थित है वो आपका? ऑप्शन नंबर बी मणिपुर मैंने आपको बताया था, जो कि केबुल लामजाओ उसका नाम है। ओके, तो ऑप्शन नंबर बी ध्यान रखिएगा, भारत देश का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है मणिपुर में। ओके,
तो ये था दोस्तों आज का हमारा पूरे के पूरे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो यहाँ पर आकर आपके पूरे का पूरा थियोरेटिकल पोर्शन और पूरे के पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे के सारे खत्म हो जाते हैं। ओके, तो ये लेक्चर बस यहीं तक था। और जैसे कि मैंने आपको बोला कि इससे रिलेटेड जो आपको ट्रिक्स की एक वीडियो होती है, अगर वो चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं आपको ट्रिक वाली भी पढ़ा दूंगा। शानदार ट्रिक्स के होती हैं, जो भी आपको यहाँ पर ध्यान रहा है वो आपको पढ़ना पड़ेगा दो चार बार, जब जाकर आपको ध्यान रहेगा। लेकिन ट्रिक वाली वीडियोस जो है वो सारे के सारे आपके अचेतन मन में, अनकॉन्शियस माइंड में बिल्कुल ऐसे सेव हो जाएंगे कि आपको एग्जाम में जब भी देखोगे वो शब्द तो अपने आप ही आंसर को टिक कर दोगे। ओके, तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा अगर आपको ट्रिक्स वाली वीडियो चाहिए हो तो। ओके, तो ये था दोस्तों आज का हमारा पूरा का पूरा लेक्चर भारत के प्रमुख राष्ट्रीय पार्क एवं पक्षी अभयारण्य और उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आज के लेक्चर में बस दोस्तों इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट लेक्चर में एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ थ्योरीज के साथ। जब तक के लिए कीप स्टडी।